Hey everybody, this is Anamika and you are watching Pathshala Rishikesh. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Padma Awards 2022 के बारे में। अभी हमने हाल ही में अपना तिहत्तरवां यानी कि सेवेंटी थर्ड रिपब्लिक डे मनाया, तो उसी के उपलक्ष्य में हमारे राष्ट्रपति जी के द्वारा Padma Awards घोषित किए जाते हैं, मतलब दिए जाते हैं। जो भी रिसिपेंट इसके होते हैं उनको Padma Awards दिए जाते हैं रिपब्लिक डे के दौरान। तो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है जितने भी आपके अपकमिंग एग्जाम्स हैं, तो आपको इनके नाम पता होने चाहिए कि किस किस को ये अवार्ड दिया गया है और जितने भी और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स इससे रिलेटेड हैं उनके बारे में हम बात करेंगे और जानेंगे अ, हमारे CDS जनरल बिपिन रावत के बारे में भी, उनकी जीवनी के बारे में जितने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं उनके बारे में भी हम आज के वीडियो में चर्चा करेंगे। ये चाहे उनके लिए एक छोटा सा ट्रिब्यूट हो तो, अ, उनके बारे में भी हम बात करेंगे और बाकी जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो आपके, आपके एग्जाम में बनेंगे जहाँ से क्वेश्चन, उनके बारे में भी हम बात करेंगे। तो सबसे पहले आपके लिए इंट्रोडक्शन है कि Padma Awards होते क्या हैं। तो the Indian government यानी कि इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा दो सिविलियन अवार्ड इंस्टीट्यूट करे गए। कौन-कौन से? एक आपके थ्री टीयर अवार्ड होंगे और एक आपका भारत रत्न होगा। ठीक है, कब करे गए थे? 1954 में इंडियन गवर्नमेंट ने स्टार्ट करा। दो सिविलियन अवार्ड होंगे यानी कि एक थ्री टीयर में दिए जाएंगे और एक आपका सिंगल भारत रत्न होगा जो कि हमारा हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड होता है। थ्री टीयर अवार्ड में कौन-कौन से आपके अवार्ड दिए जाएंगे? Padma Vibhushan, Padma Bhushan एंड Padma Shri. तो ये आपके थ्री टीयर अवार्ड हो गए जो कि भारत रत्न के बाद हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड में गिने जाते हैं। तो ये किए जा किसको दिए जाते हैं? तो कोई भी, अ, पर्टिकुलर फील्ड हो जिसमें कि किसी इंसान ने कोई आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस की हो तो उसके फील्ड में ये अवार्ड उनको दिया जाएगा। ठीक है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा ये अवार्ड दिया जाता है और हर साल रिपब्लिक डे पे ये अवार्ड, अ, वितरित किए जाते हैं यानी कि दिए जाते हैं। जो भी रेसिपिएंट होते हैं ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी को उनके नाम अनाउंस किए जाते हैं और ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जनवरी को ये अवार्ड उनको दे दिए जाते हैं। ठीक है, तो इस बार भी रिपब्लिक डे पे, अ, हमारे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने ये अवार्ड दिए हैं, उनके नाम घोषित करे हैं, तो उनके बारे में हम बात करेंगे। अगर हम बात करें कि प्राइज़ मनी क्या होती है आपकी Padma Awards में, तो इसमें कोई भी प्राइज़ मनी नहीं दी जाती है। एक आपको सर्टिफिकेट दिया जाएगा जिसमें कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के सिग्नेचर होंगे और एक मेडल आपको दिया जाता है और बहुत सारा सम्मान दिया जाता है। तो अब हम हाईलाइट्स देख लेते हैं Padma Awards 2022 के बारे में कि क्या-क्या रहा है 2022 में, जहां से हमारे लिए क्वेश्चन बनेंगे। ठीक है, तो आपको एक क्वेश्चन डायरेक्ट पूछता है कि इस बार 2022 में कितने लोगों को पद्मा अवार्ड से सम्मानित किया गया है, तो टोटल आपके 128 लोग हो जाएंगे जिनको कि इस बार के Padma Awards दिए गए। ठीक है, जिसमें कि दो डुओ केस भी हैं। अ, ये वो केस होते हैं कि मतलब दो लोगों को एक अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा, उसको एक काउंट किया जाएगा, लेकिन वो लोग दो होंगे। ठीक है, इसमें आपके अगर पर्टिकुलर नंबर बात करें तो चार आपके Padma Vibhushan हो जाएंगे जो कि भारत रत्न के बाद हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है।
सत्रह आपके पद्म भूषण हो जाएंगे और एक सौ सात आपके पद्मश्री हो जाएंगे। तो तीनों कैटेगरी के आपको इंडिविजुअली भी याद रखने हैं, छोटे-छोटे नंबर हैं, एक आपके चार हो जाएगा, सत्रह आपके पद्म भूषण हो जाएगा और एक सौ सात आपके पद्मश्री हो जाएंगे। जिसमें अगर हम बात करें तो चौंतीस आपकी महिलाएं थी, यानी कि थर्टी फोर वुमेन को भी ये अवार्ड दिया गया है। टेन पर्सन्स बिलोंग करते थे आपके, फॉरेनर्स थे, एन आर आई से थे, पी आई ओ थे और ओ सी आई से बिलोंग करते थे। इसमें ही आपके तेरह लोगों को पॉस्टुमस यानी कि मरणोपरांत ये अवार्ड दिया गया, जिसमें कि हमारे एक बहुत ही प्रोमिनेंट पर्सनालिटी हमारे CDS विपिन रावत भी हैं, जिनको कि मरणोपरांत Padma Vibhushan अवार्ड से सम्मानित किया गया। तो उसके बारे में भी हम बात करेंगे अभी आगे। सबसे पहले हम Padma Vibhushan जो कि भारत रत्न के बाद हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो चार लोगों को, जैसे मैंने बताया कि चार लोगों को ये दिया गया है, तो उन चारों के आपको नाम याद होने चाहिए क्योंकि बहुत छोटा नंबर है, चार हैं तो चारों के नाम आपको याद होने चाहिए। यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, आपको क्वेश्चन किस तरीके से बन सकते हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। या तो आपको पर्टिकुलर व्यक्ति का नाम दे दिया जाएगा और पूछेगा आपको कि ये किस फील्ड से हैं या कौन से स्टेट से ये बिलोंग करते हैं, या फिर आपको ये पूछा जा सकता है कि इस दो हज़ार बाईस में इनमें से कौन सा ऑप्शन है जिनको कि Padma Vibhushan अवार्ड से सम्मानित किया गया या फिर नहीं किया गया। तो इस तरीके के आपके क्वेश्चन बन सकते हैं, तो आपको इनके नाम याद होने चाहिए। तो पढ़ लेते हैं। एक दिया गया है आपका मिस प्रभा आत्रे को ये अवार्ड दिया गया है, जो कि हमारे कौन से फील्ड से बिलोंग करती हैं, आर्ट से ये बिलोंग करती हैं और महाराष्ट्र स्टेट से ये बिलोंग करती हैं, ठीक है। दूसरे हमारे श्री राधेश्याम खेम का इनका नाम है, इनको दिया गया ये अवार्ड पॉस्टमसली यानी कि मरणोपरांत इनको अवार्ड दिया गया है। लिटरेचर एंड एजुकेशन के फील्ड से ये बिलोंग करते हैं और उत्तर प्रदेश के ये रहने वाले हैं। इसी तरीके से हमारे none other than C D S general Bipin Rawat को पॉस्टमसली अवार्ड दिया गया, जो कि एक बहुत ही अच्छा कदम है कि इनको भी अवार्ड से सम्मानित किया गया। ये हमारे इनका कंट्रीब्यूशन तो आपको पता है, सिविल सर्विसेज में इनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। बाकी अभी हम इनकी डिटेल में आगे बात करेंगे। और ये हमारे कहाँ से बिलोंग करते हैं, उत्तराखंड राज्य से ये बिलोंग करते हैं। फिर चौथे नंबर पे आते हैं श्री कल्याण सिंह, इनको भी अगेन ये अवार्ड दिया गया पॉस्टुमसली। ये आते हैं आपके पब्लिक अफेयर्स से और उत्तर प्रदेश से ये बिलोंग करते हैं। उत्तर प्रदेश के ये सीएम भी रह चुके हैं, ठीक है, तो इसलिए भी इम्पॉर्टेंट हो जाते हैं। और ये आपके हिमाचल प्रदेश के गवर्नर भी रह चुके हैं, तो बहुत ही प्रोमिनेंट पर्सनालिटी ये हैं। तो श्री कल्याण सिंह को भी पब्लिक अफेयर्स में ये अवार्ड दिया गया है। कौन से अवार्ड हैं ये? Padma Vibhushan की बात हमने कर ली। चारों लोगों के आपको नाम याद होने चाहिए, इनके फील्ड और कौन से स्टेट से ये बिलोंग करते हैं ये भी आपको याद होना चाहिए। फिर आते हैं हम पद्म भूषण अवार्ड पे, जो कि इस बार दिया गया है सत्रह लोगों को। मैंने आपके लिए सत्रह लोगों की लिस्ट लगाई है। ज़रूरी नहीं है कि आपको सत्रह के नाम याद होने चाहिए, लेकिन जो मेन है आपको उनके नाम याद होने चाहिए और उनके फील्ड आपको याद होने चाहिए। तो साथ साथ इनके नाम भी पढ़ लेते हैं। पहले आपके आते हैं श्री गुलाम नबी आज़ाद, इन्होंने इन्हें मिला ये पब्लिक अफेयर्स में और जम्मू एंड कश्मीर से ये बिलोंग करते हैं। फिर आते हैं श्री विक्टर बनर्जी, इन्हें मिला है आर्ट में और वेस्ट बंगाल के ये रहने वाले हैं। फिर आता है गुरमीत बावा को, इनको मिला है पॉस्टुमसली अवार्ड अगेन मरणोपरांत, आर्ट से ये बिलोंग करते हैं और पंजाब के ये रहने वाले हैं, ठीक है। फिर आता है आपका श्री बुद्धादेव भट्टाचार्जी का नाम, ये पब्लिक अफेयर्स से हैं और कहाँ से ये हैं, वेस्ट बंगाल से ये हैं, ठीक है। श्री नटराजन चंद्रशेखरन इनका नाम आता है, ट्रेड एंड इंडस्ट्री से ये हैं और महाराष्ट्र से ये बिलोंग करते हैं। फिर ये जो डुओ केस मैंने आपको बताया था कि एक अवार्ड दिया जाएगा, दो लोगों को एक अवार्ड दिया जाएगा और एक ही वो काउंट होगा। तो कौन कौन से हैं, कृष्णा एल्ला एंड सुचित्रा एल्ला, इनको दिया गया है ट्रेड एंड इंडस्ट्री में, तेलंगाना से ये बिलोंग करते हैं। इनके नाम आप देख सकते हैं, थोड़े वैसे हैं अटपटे, तो हमारे साउथ स्टेट से ये बिलोंग करते हैं। फिर कुछ और नाम हैं वो पढ़ लेते हैं। मधुर जेफरी इनका नाम है, इनको दिया, ये हैं आपके यूएसए के, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। फिर आते हैं देवेंद्रिया झाझरिया, स्पोर्ट्स से ये हैं, राजस्थान से ये बिलोंग करते हैं। राशिद खान का नाम आप सब लोगों ने सुना होगा, आर्ट से ये बिलोंग करते हैं और उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं। राजीव महर्षि सिविल सर्विसेज के लिए इन्हें दिया गया है और राजस्थान से ये बिलोंग करते हैं। इसी तरीके से सबसे इम्पॉर्टेंट नाम आते हैं आपके पद्म भूषण में, सत्य नारायण नडेला, यानी कि सत्य नडेला को ये अवार्ड दिया गया, जो कि माइक्रोसॉफ्ट के फाउंडर हैं। ये कहाँ के हैं आपके, यूएसए के। बेसिकली ये भारतीय मूल के हैं लेकिन यूएसए में ये रहते हैं, ठीक है, तो इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। कंट्री इनकी यूएसए, वहाँ की इनकी, इनके पास सिटीजनशिप है, इसलिए ये यूएसए के हैं। फिर आते हैं एक और प्रोमिनेंट नाम आता है सुंदर पिचाई का नाम, ठीक है, जो कि गूगल और की जो पेरेंट कंपनी है अल्फ़ाबेट, उनके सीईओ हैं, जो कि अगेन यूएसए के हैं। तो आप देख सकते हैं तीन नाम यहाँ पे आपके यूएसए के मिलेंगे जिनको कि पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है। तो सत्या नडेला और सुंदर पिचाई का नाम आपको याद रखना है। फिर आते हैं आपके साइरस पूनावाला, जो कि हमारे सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के सीईओ हैं। इनको दिया गया है ट्रेड एंड इंडस्ट्री में और महाराष्ट्र से ये बिलोंग करते हैं, तो ये नाम भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। एक एक और नाम आता है श्री संजना राजन, इनको दिया गया है पॉस्टमसली, ठीक है, ये इनका फील्ड है और ये इनकी कंट्री है मैक्सिको, इनकी कंट्री हो जाएगी, ठीक है। फिर आते हैं कुछ और नाम, प्रतिभा रे का नाम आता है लिटरेचर एंड एजुकेशन में और उड़ीसा से ये बिलोंग करती हैं। फिर सच्चिदानंद का नाम आता है, ये इनका फील्ड है और गुजरात इनका स्टेट हो जाएगा, ठीक है। फिर आते हैं श्री वशिष्ठ त्रिपाठी, इनका फील्ड आप देख सकते हैं और उत्तर प्रदेश इनका स्टेट हो जाएगा। तो ये आपको तीनों कैटेगरी याद रखनी है कि कौन से आ, किसको दिया गया है, कौन सी पर्सनैलिटी को दिया गया है, कौन से फील्ड से वो बिलोंग करते हैं या फिर कौन सी कंट्री के वो रहने वाले हैं या वहाँ से उनका संबंध है, ठीक है। तो ये आपको तीनों चीज़ें याद रखनी है। क्वेश्चन किसी भी प्रकार से आपको बनाया जा सकता है, क्वेश्चन घुमा के भी पूछ सकता है, तो आपको चीज़ें पता होनी चाहिए। आ, क्योंकि पद्म भूषण और पद्मश्री में बहुत सारे लोग हैं तो आपको सबका नाम नहीं पूछेगा, जो प्रोमिनेंट पर्सनैलिटी हैं उन, आपको उनका नाम पता होना चाहिए।
इसी तरीके से मैंने बात करी थी कि पद्मश्री 107 लोगों को इस बार का दिया गया है, तो 107 लोगों को आपको नाम याद रखने की ज़रूरत नहीं है। मैंने कुछ नाम जो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है वो आपके लिए यहाँ पे लगाए हैं, तो बात कर लेते हैं उनकी। सबसे पहले जैसे कि ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट हमारे नीरज चोपड़ा, जो कि जेवलिन थ्रोअर हैं, उनको वो हमारे लिए गोल्ड लेके आए थे, तो उनको इस बार का पद्मश्री अवार्ड दिया गया है। फिर आती हैं आपके पैरा ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल हमारी अवनी लेखरा, दो मेडल हमारे लेके आई थी, ठीक है, एक टेन मीटर एयर राइफल में और एक फिफ्टीन मीटर एयर राइफल में, तो इनको भी इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है, ठीक है। फिर आते हैं आपके सिंगर, इनका नाम तो सबने सुना होगा, सोनू निगम, इनको भी इस बार का पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया। फिर आते हैं मार्शल आर्ट कोच हैं फैज़ल अली दर, इनका नाम है, जम्मू एंड कश्मीर से ये बिलोंग करते हैं, इनको भी इस बार का पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया है। फिर आता है वंदना कटारिया का नाम, जो कि हमारे उत्तराखंड से बिलोंग करती हैं और ये हमारी मेंबर हैं हॉकी टीम की, इंडियन हॉकी टीम की ये मेंबर हैं, जिन्हों जिन्होंने कि टोक्यो ओलंपिक में बहुत ही इनके आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस के लिए इनको इस बार का पद्मश्री अवार्ड से इनको सम्मानित किया गया है, ठीक है। तो ये कुछ और इम्पॉर्टेंट नाम है जो आपको याद होने चाहिए, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है या फिर आपको इन इनसे रिलेटेड कुछ और क्वेश्चन भी आपको घुमा के पूछ सकता है, तो आपको इनके नाम पता होने चाहिए और इनके बारे में आपको इनके स्पोर्ट्स पता होने चाहिए, तो इम्पॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। तो अब आ जाते हैं हमारे मेन सेक्शन पे, जो कि हमारे CDS जनरल बिपिन रावत की एक छोटी सी जीवनी, उनके जीवन के बारे में, उनके कंट्रीब्यूशन के बारे में कि क्या-क्या उनका हमारे देश के लिए कंट्रीब्यूशन रहा है, कैसे कैसे उनकी जर्नी रही है, तो उसके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। ये हैं हमारे CDS जनरल बिपिन रावत। तो इनका जन्म होता है पौड़ी गढ़वाल, जो कि उत्तराखंड के उत्तराखंड स्टेट में पौड़ी गढ़वाल एक डिस्ट्रिक्ट है, तो वहाँ पे इनका जन्म होता है मार्च सोलह नाइनटीन फिफ्टी एट को, ठीक है। तो इनका जन्म एक ऐसी फैमिली में होता है जो ऑलरेडी इंडियन आर्मी को सर्व कर रही थी, मतलब इनके जो पिताजी थे या इनके जो दादाजी थे वो ऑलरेडी इंडियन आर्मी में थे, तो इनका जो पालन पोषण होता है वो इसी तरीके से होता है, मतलब ये इंडियन आर्मी के बीच ही पले बड़े हैं और उनको देख के ही इनको मोटिवेशन मिलता है। अगर हम इनके पिताजी की बात कर लें तो इनके पिता का नाम था लक्ष्मण सिंह रावत, जो हमारे इंडियन आर्मी में as a lieutenant general serve कर रहे थे, ठीक है। तो उसी टाइम पे आपका जन्म होता है हमारे CDS जनरल बिपिन रावत का। फिर इन्होंने क्या करा, अपनी जो स्टडी है एनडीए से, यानी कि जो नेशनल डिफेंस एकेडमी है जो कि देहरादून में सिचुएटेड है, वहाँ से इन्होंने अपनी पढ़ाई ख़त्म करके इंडियन मिलिट्री एकेडमी से ट्रेनिंग लेके 1978 में एज ए ऑफिसर कमीशनड हुए ये इंडियन आर्मी में, ठीक है। तो इन्होंने अपनी जो पढ़ाई थी वो नेशनल डिफेंस एकेडमी से करी है। उसके बाद इन्होंने यूएसए में जाके अपनी हायर एजुकेशन ली, फिर इंडियन मिलिट्री एकेडमी में अपनी ट्रेनिंग पूरी करके ये एज ए ऑफिसर कमीशन हुए थे 1978 में, ठीक है। और कौन सी, अगर आपको पूछता है कि कौन सी बटालियन में, तो एक बहुत ही संजोग की बात है कि ये fifth battalion of Gorkha rifle, जो अगेन इनके पिताजी की भी बटालियन थी, तो उसमें ये एज ए ऑफिसर कमीशनड हुए। तो ये चाहे संजोग की बात कहें या जो भी आप इसको कहना चाहेंगे, तो ये इनकी छोटी सी जर्नी थी कि कैसे ये इंडियन आर्मी में आए। और इनके और कंट्रीब्यूशन की अगर हम बात करें कि 2016 में सर्जिकल स्ट्राइक हुई थी, जिसमें कि हमने मतलब इंडियन आर्मी ने पाकिस्तान जाके उनको बताया था कि कौन बाप है कौन बेटा है। तो उस जो सर्जिकल स्ट्राइक हुई थी उसमें हमारे जनरल बिपिन रावत का बहुत ही अहम रोल था, तो उस उसमें भी इनका कंट्रीब्यूशन माना जाता है। जैसे हम बात करें हमारे CDS जो जनरल बिपिन रावत थे, इनको स्वॉर्ड ऑफ ऑनर भी दिया गया था, ठीक है। स्वॉर्ड ऑफ ऑनर क्या होता है? ये होता है आपका बेस्ट कैडेट का अवार्ड इनको दिया गया था जब ये इंडियन मिलिट्री एकेडमी में अपनी ट्रेनिंग ले रहे थे। तो ये अवार्ड सबको नहीं दिया जाता है, जो सब ट्रेनिंग के दौरान उस बैच के दौरान जो सबसे बेस्ट कैडेट होता है तो उसको ये अवार्ड दिया जाता है। तो हमारे जो CDS थे उनको भी इस अवार्ड से सम्मानित किया गया था। और बात करें कि अपनी सर्विस के दौरान उनको और कौन-कौन से मेडल मिले थे, तो उनका कंट्रीब्यूशन देखते हुए, उनका वॉर में उनका पार्टिसिपेशन देखते हुए उनको दिए गए थे। एक परम विशिष्ट सेवा मेडल से इनको सम्मानित किया गया है, उत्तम युद्ध सेवा मेडल से इनको सम्मानित किया गया था, अति विशिष्ट सेवा मेडल इनको मिला है और विशिष्ट सेवा, सेवा मेडल और युद्ध सेवा मेडल और सेना मेडल, इन सारे मेडल से इनको नवाजा गया है। और अभी हाल फिलहाल में तो आपको पता है कि इनको जो सेकंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है भारत का Padma Vibhushan, उससे भी इनको सम्मानित किया गया है। तो ये इन, ये हैं हमारे जनरल बिपिन रावत और इनके ये जितने भी मेडल लगे हुए हैं ये उनकी एब्रीविएशन होती है। तो अब इसमें और क्या ऐड हो चुका है, हमारे Padma Vibhushan अवार्ड उनको मिल चुका है और ये सारे अवार्ड उनके, उनके सर्विस के दौरान उनको मिले थे। क्यों ये न्यूज़ में है आपको पता है, इसका तो आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। वैसे अगर हम बात करें सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपके लिए क्या है इनसे रिलेटेड, कि हमारे पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे, यानी कि इससे पहले ये पोस्ट नहीं हुआ करती थी। तो हमारे जो जनरल बिपिन रावत थे ये हमारे पहले CDS यानी कि पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ इनको बनाया गया। इससे पहले ये ट्वेंटी सेवेंथ नंबर के हमारे आर्मी चीफ थे, यानी कि हमारे उस टाइम के करंट आर्मी चीफ थे। उनके बाद उसके बाद इन्होंने as a CDS join करा है इंडियन आर्मी को, ठीक है। CDS क्या होता है, यानी कि जो हमारे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ होते हैं वो बेसिकली होते क्या हैं, वो कमांडिंग ऑफिसर होते हैं आर्मी के, नेवी के और हमारे एयरफोर्स के, यानी कि जितने भी आर्म्ड फोर्सेस होती हैं तीनों आर्म फोर्सेस के ये कमांडिंग ऑफिसर होते हैं और इनके एडवाइस ये देते हैं, मतलब कि हमारी आर्मी, नेवी और जो एयरफोर्स होगी वो किस तरीके से उनकी फंक्शनिंग होगी, ये इनका बेसिकली काम होता है, ठीक है। तो जैसे मैंने बता दिया दिसंबर 2016 में तो इनको एज ए आर्मी चीफ बनाया गया था, मतलब इंडियन आर्मी में एज ए आर्मी चीफ आए थे। उसके बाद इन्होंने CDS का पद ज्वाइन करा, ठीक है। जैसे हम बात करें करंट न्यूज़ की, तो अभी आपने सुना होगा हाल ही में दिसंबर एट 2021 को उनका विमान, यानी कि जिसमें CDS जनरल बिपिन रावत और उनकी पत्नी और कुछ ग्यारह और क्रू मेंबर थे, उनके अब वो अभी शहीद हो गए, मतलब उस हेलीकॉप्टर क्रैश में शहीद हो गए। तो इसलिए भी बहुत ज़्यादा ये न्यूज़ में है, आपको इनके बारे में पता होना चाहिए। बहुत ही ट्रेजिक घटना थी, नहीं होना चाहिए था ऐसे, पर हो गया, ठीक है। तो आपको इनके बारे में सारा फैक्ट पता होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनने के भी बहुत ज़्यादा चांसेस हैं।
और बाकी इन जनरल भी आपको पता होना चाहिए क्योंकि हमारे पहले CDS ये रह चुके हैं और बहुत ही प्रोमिनेंट, बहुत ही अच्छी पर्सनालिटी ये थे, तो इनके बारे में आपको as a aspirant, as a general Indian आपको पता होना चाहिए इनके बारे में, ठीक है। तो फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही था, सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी। आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो। पसंद आई हो तो आप हमें इन सोशल मीडिया हैंडल पे फॉलो कर सकते हैं Pathshala Rishikesh के नाम से, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much, have a nice day, bye bye, take care.